हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके ही चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे India women versus UAE women के बीच यहाँ पे जो मैच होने वाला है Asia Cup का। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज आपके लिए। इस वीडियो में आपके लिए फिर से फ्री Giveaway रखा गया है। एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आपको आंसर करना और आप फ्री में अमाउंट विन कर सकते हो। वो क्वेश्चन मैं आपसे वीडियो में आगे पूछने वाला हूँ, इसलिए वीडियो से जुड़े रहना। इस वीडियो में आपको स्मॉल लीग की टीम मिलेगी, वो दोनों ही कॉम्बिनेशन के अकॉर्डिंग, प्लस ग्रैंड लीग के आपको यहाँ पे छह टीम्स मिलने, सात टीम्स मिलने वाली है। Plus weather news, pitch report, कौन सी टीम स्ट्रांग रहेगी, कौन सी वीक रहेगी, इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है, प्लस बाई की पिक्स आपके साथ शेयर करेंगे। अगर आपको लॉन्ग टर्म में हमारी तरह ऐसे लाखों में अर्निंग करनी है, विनिंग करनी है, ऐसी ऐप चाहिए जिससे अपना टी डी आर से और जी एस टी आप दोनों ही बचाना चाहते हो, तो आपको हमारा Telegram channel ज्वाइन करना इंपॉर्टेंट हो जाता है। और हमारा Telegram channel ज्वाइन कैसे करना है वो ध्यान से सुन। फॉर एग्जाम्पल आप हमारी किसी भी वीडियो के नीचे जा सकते हो, आप हमारी जो वीडियो देख रहे हो उस वीडियो के नीचे भी आपको कमेंट सेक्शन मिलेगा जहां पे आप कमेंट करते हो। जैसे ही आप इस कमेंट सेक्शन पे क्लिक करोगे, तो जैसे ही आप क्लिक करोगे सबसे ऊपर हमेशा आपको एक ब्लू कलर का लिंक पिन होता हुआ दिखाई देगा जिस पे टेलीग्राम लिखा होगा। जैसे ही आप इस ब्लू वाले लिंक पे क्लिक करोगे हमारा Telegram channel ओपन हो जाएगा, फिर उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। जैसे आप इस लिंक पे क्लिक करोगे हमारा Telegram channel ओपन हो जाएगा, फिर इसको ज्वाइन कर लेना है और हमारे टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ जाओगे, जो कि बिल्कुल फ्री है। बिंदास जाके ज्वाइन करो। दो तीन महीने तक अगर हमारी स्ट्रैटेजी और Telegram चैनल से आप जुड़े रहते हो तो मैं कह सकता हूँ डेफिनेटली आपको बेनिफिट जरूर मिलेगा। बाकी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी के ऊपर मैंने एक स्पेशल वीडियो बनाई, तो जाके ये भी आप चेकआउट जरूर करें। अब देखो Giveaway क्वेश्चन क्या है। Giveaway क्वेश्चन ये है कि आपको बताना है स्मृति मंधाना, शेफाली वर्मा और हेमलता, ये तीन बैटर टोटल कितने रन करें हैं, तीनों का टोटल बताना है। प्राइस टू हंड्रेड का रहेगा, मैक्सिमम एक कमेंट अलाउड है। वीडियो अच्छी लगे, कंडीशन ये है कि वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना है और कमेंट में hashtag I N women versus U A E women लिखना है। विनर फर्स्ट को हंड्रेड, सेकंड को हंड्रेड, दो से ज़्यादा विनर हुए तो क्लैश में जिसका कमेंट पहले होगा टाइमिंग के अकॉर्डिंग वो विनर बनाया जाएगा। एडिटेड आंसर अलाउड नहीं और मल्टीपल आईडी से भी कमेंट अलाउड नहीं है। इन कंडीशन को आपको फॉलो करना है Giveaway में पार्टिसिपेट करने से पहले। वेन्यू जो है वो यहाँ पे रणगिरी दाम्बुला इंटरनेशनल स्टेडियम दाम्बुला में मैच है। वेदर जो है सिर्फ पाँच परसेंट रेन थ्रेट है, और वैसे कोई रेन का इतना इशू नहीं है, तो मतलब हमें अब पूरा मैच होता हुआ नजर आएगा। इन्वेस्टमेंट जो है वो गुड रहेगी और पैटर्न जो है एटी ट्वेंटी, मतलब जितना भी इस मैच में आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो एटी परसेंट आपको टेन प्लस वन में करना है, ट्वेंटी परसेंट आपको सेवन प्लस फोर कॉम्बिनेशन में करना है। इस कॉम्बिनेशन आपको फॉलो करना है। और टीम कौन सी जीतेगी, डेफिनेटली यहाँ पे इंडिया वुमेन की टीम फेवरेट रहने वाली है। फॉर्मेट टी ट्वेंटी का एक्सपेक्टेड स्कोर, इंडिया अगर पहले बैटिंग करती है तो वन एट्टी प्लस स्कोर रहेगा। इंडिया अगर सेकंड बैटिंग करती है, मतलब वो यूएई पहले बैटिंग करेगी तो यूएई सौ भी कर दे तो बहुत बड़ी बात है, सौ से नीचे स्कोर रहेगा। टाइम जो है वो इंडिया अकॉर्डिंग दिन में दो बजे मैच है, तो कोई दिक्कत नहीं है। बाकी अगर बात किया Pitch Report तो बैटिंग बैलेंस पिच है, यहाँ पे बैटर और बॉलर दोनों के लिए कुछ ना कुछ है, बट अभी तक जिस तरीके से चार मैच गए हैं तो कहीं ना कहीं लग रहा है कि बॉलर ज़्यादा डोमिनेट कर रहे हैं। और दिन का मैच है तो नाइट का कोई ड्यू का इशू भी नहीं है। तो टीम टॉस जीत के क्या डिसीजन लेना चाहिए, टीम को टॉस जीत के पहले मुझे लगता है बैटिंग का डिसीजन लेना चाहिए।
बाकी अगर बात की जाए तो Pitch Report जो है बैलेंस है और यहाँ पे जो अभी लंका प्रीमियर लीग इसी ग्राउंड पे दाम्बुला में जो लंका प्रीमियर लीग के स्टार्टिंग के पाँच मैच रहे थे, उनमें सब मैच में one seventy five five plus score गया था। मतलब लंका प्रीमियर लीग में सेम ग्राउंड में बहुत बड़े स्कोर रहे थे 175 स्कोर जा रहे थे, बैटिंग पिच नज़र आ रही थी। बट अभी रिसेंट जो चार मैच हो चुके हैं इस ग्राउंड पे अभी एशिया का तो उसमें देखोगे टोटल चार मैच जो है जिसमें से 44 विकेट टोटल गिरे हैं, जिसमें से उनतीस स्पिनर्स ने लिए और पंद्रह फास्ट बॉलर्स ने लिए हैं। तो वुमेन में आप देख रहे हो यहाँ पे फास्ट बॉलर से ज़्यादा स्पिनर डोमिनेट कर और वुमेन मैचेस में आपको ज़्यादा देखने को मिलता भी है कि फास्ट बॉलर से आपको ज़्यादा स्पिनर्स डोमिनेट करते हुए नजर आते हैं। टॉप टेन विकेट टेकर्स की लिस्ट निकालोगे इस ग्राउंड में, इसमें तीन स्पिनर्स है और सात फास्ट बॉलर है। बट अगर देखा जाए तो यहाँ पे स्पिनर्स अभी रिसेंट इस टूर्नामेंट में डोमिनेट कर रहे हैं, बाकी लंका प्रीमियर लीग में इस ग्राउंड पे फास्ट बॉलर ज़्यादा विकेट ले रहे थे। एग्जैक्ट Pitch Report आपको आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे मिल जाएगी, क्योंकि एक ग्राउंड पे मल्टीपल पिचेस होती है और हर पिच का नेचर अलग होता है, तो ये देखने वाली बात है कौन सी पिच पे मैच होगा। और मैच प्ले टोटल यहाँ पे इस ग्राउंड पे टोटल इंटरनेशनल में आज तक सात मैचेस खेले जा चुके हैं, जिसमें दो बार तो बैटिंग सेकंड फर्स्ट ने जीता और पांच बार बैटिंग सेकंड। तो वैसे चेस करना यहाँ पे हमेशा बेनिफिशियल रहता है, बट दिन का मैच है तो बैटिंग फर्स्ट भी ले सकती है टीम। बाकी जहाँ पे सेकंड टीम मतलब चेस करते हुए टीम का टारगेट हमेशा बड़ा रहता है। मतलब मैं बोलूँगा कि इंडिया अगर पहले टॉस जीत गई तो मुझे लगता है इंडिया बैटिंग करने का डिसीजन ले, क्योंकि इंडिया चाहती है कि उनके पूरे लाइनअप को एक बार बैटिंग का मौका मिले। बाकी अगर यूएई जीतती है तो यूएई कुछ भी कर सकते हैं, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में से। अगर टोटल सात मैच खेले गए हैं वुमेन की यहाँ पे टी ट्वेंटी हिस्ट्री में, तो इस ग्राउंड पे आज तक कभी भी डेढ़ सौ के ऊपर स्कोर नहीं बनाया। तो इस ग्राउंड की खास बात है कभी हाई स्कोर वेन्यू रहा नहीं है वुमेन में। एवरेज स्कोर 130 रहा है इसका अभी तक यहाँ पे इस ग्राउंड पे। हाईएस्ट स्कोर 138 पे छः है इंडिया वुमेन का, लोएस्ट यहाँ पे पाकिस्तान वुमेन का अभी आया है जो लास्ट मैच हुआ था इंडिया के साथ। सबसे ज़्यादा रन यहाँ पे है चमारी अट्टापट्टू के, यहाँ पे चार मैच में एक सौ इक्यावन, चार में सत्तानवे यहाँ पे है कौर के, चार में छिहत्तर रॉड्रिक्स के, चार में एक सौ सात है मंधना के और चार में तिरानवे यहाँ पे है वर्मा के। सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले की लिस्ट में इनोका रनावीरा तीन मैच में छः विकेट, राणा सिंघा के तीन में पाँच, राधा यादव के चार पे चार, दीप्ति के चार में छः और चार में चार है पूजा वस्त्र करके। बाई की जो पिक रहने वाली है यहाँ पे, पाई की जो पिक रहेगी। बाकी अगर इंडिया पहले बैटिंग करेगी, इंडिया पहले बॉलिंग करेगी तो इंडिया के बॉलर्स को लेना, बाई की पिक अब दो मिनट ध्यान से सुनो। तो फॉर एग्जांपल देखो यहाँ पे इंडिया वर्सेस यूएई वाले मैच में अभी बाई की पिक अवेलेबल नहीं है। ऐसे आप कह रहे हैं बता दो, कल आपको मैंने बाई की पिक दी थी यहाँ पे श्रीलंका बांग्लादेश वुमेन मैच में, तो मैंने यहाँ पे मैं आपको पहले कहा था कि निगर सुल्तान अच्छी हो सकती है। मैंने कुछ पचास क्वान्टिटी ली और चौदह सौ इन्वेस्ट किया और बारह सौ का प्रॉफिट हो गया। तो एक ऐसी ऐप है जिस पर अपना साइड बाई साइड अगर आपका कॉन्सेप्ट अच्छा है, अगर मारूफा अख्तर पहले अगर इनकी टीम बॉलिंग करती बांग्लादेश की तो मैं ज़रूर मारा तो मारूफा अख्तर को ज़रूर बाय करता, और बट बांग्लादेश ने अगर पहले बॉलिंग करी तो बैटिंग करी तो उस केस में मैंने लिया नहीं है, फिर मेरा निगर सुल्ताना पे सारा फोकस हो गया।
और मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगा, इस ऐप के ना तो आपको जीएसटी देने की जरूरत है, टी डी को कैशबैक मिलता है और बहुत अच्छी ऐप है, चार साल तक खेले, ट्रस्टेड ऐप है, बिल्कुल डिफरेंट कॉन्सेप्ट है। इसके ऊपर मैंने एक स्पेशल वीडियो बनाई है। Telegram channel जब ज्वाइन करोगे तो वहाँ इस ऐप का आपको लिंक भी मिल जाएगा, रेफर कोड भी मिल जाएगा, प्लस आपको इस ऐप के ऊपर एक वीडियो बनाई है, वो वीडियो का लिंक भी मिल जाएगा, उस वीडियो से जरूर देख लेना, समझ जाओगे कि इस ऐप में खेलना कैसे है। अगर आप फैंटेसी में होकर इस ऐप में नहीं खेल रहे हो साथ साथ तो बहुत कुछ मिस कर रहे हो। ReferCode DOCTOR रहेगा, जरूर खेलना, बहुत अच्छी ऐप है। अभी इंडिया वाले मैच का खुला नहीं है तो इसलिए मैं आपको बता नहीं पा रहा कौन सी पिक रहेगी, आपको टेलीग्राम पे आफ्टर टॉस बता दूंगा। एक सौ नौ पे तीन जो मैं बोलूँगा यहाँ पे रहा था लास्ट मैच का रिजल्ट, इंडिया का पाकिस्तान के अगेंस्ट वन साइड विन करा। पॉसिबल Playing 11 है स्मृति मंधाना जो लाइफ की बेस्ट फॉर्म में चल रही हैं। अभी तक देखोगे तो लास्ट के वनडे में दो सेंचुरीज, फिर एक बार नब्बे मारे, टेस्ट मैच में सेंचुरी लगाई, टी ट्वेंटी में अफ्रीका अगेंस्ट एक में हाफ सेंचुरी, एक में फोर्टी सिक्स, फिर फोर्टी फाइव, मतलब लास्ट अगर आप कोई मैच उठाओगे तो फोर्टी के नीचे एक बार भी स्कोर नहीं किया लास्ट छः सात इनिंग में मंधाना ने अपनी लाइफ की बेस्ट फॉर्म में। और मंधाना का जो एक खास बात है, चेस करते हुए सेकंड इनिंग में रिकॉर्ड और बेटर हो जाता है, तो चेस क्वीन का आता है। और अगर देखा जाए तो वाइस कैप्टनसी की ऑप्शन रहेगी और कैप्टनसी की भी अगर इंडिया पहले बैटिंग करती है। इंडिया अगर पहले बॉलिंग करेगी तो फिर हम इंडिया के ऑलराउंडर और बॉलर पर फोकस करेंगे कैप्टन वाइस कैप्टन का। इंडिया अगर पहले बैटिंग करेगी तो उस केस में मंधाना को कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। Shafali Verma right hand batter है, लेग स्पिन बॉलर है, पावर हिटर है, गेम चेंजर है। और थोड़ा जो अभी फॉर्म थी वो ऊपर नीचे चल रही थी, वनडे सीरीज थोड़ी एवरेज गई थी, बड़ा स्कोर आया नहीं था, बट टेस्ट मैच में डबल सेंचुरी मारी। फिर टी ट्वेंटी सीरीज में लास्ट टी ट्वेंटी में सत्ताईस not out मारे, पहले मैं फोर्टी मारे, तो आप वर्मा को ड्रॉप नहीं कर सकते। और चाहो तो इंडिया पहले बैटिंग करे तो वाइस कैप्टन भी कर सकते हो। और एक खास बात है कि यहाँ पे Shafali Verma part time leg spin bowling भी कर लेती है। और अभी रिसेंट अफ्रीका वाली सीरीज में वनडे में मंधाना ने भी बॉलिंग की थी medium fast. Hemlata right hand batter है, ऑफ स्पिन बॉलर है, आईपीएल अच्छा रहा और यहाँ पे बांग्लादेश वुमेन के साथ भी अच्छा रहा, बट अभी जो अफ्रीका टूर रहा सीरीज रही वो बेकार रही, चाहे वनडे उठा लो चाहे टी ट्वेंटी उठा लो। और पहले मैच में भी दो तीन शॉट अच्छे मारे, फिर अपना विकेट लूज कर दिया। तो अच्छी बैटर जरूर है, पूरे आईपीएल में अच्छा परफॉर्मेंस किया, कंसीडर कर सकते हो, खासकर से इंडिया अगर पहले बैटिंग करे। हरमनप्रीत को राइट हैंड बैटर है, ऑफ स्पिन बॉलर, टीम की कैप्टन है, मैं तभी लूंगा इंडिया अगर पहले बैटिंग करेगी। मुझे पता है कि यूएई ने ज़्यादा स्कोर करना नहीं और इंडिया के टॉप थ्री इतना टारगेट चेस कर लेंगे, तो कौर की बैटिंग आएगी भी तो ज़्यादा रन बचेंगे नहीं, तो उसका लेने का फ़ायदा नहीं है। फिर इंडिया अगर पहले बॉलिंग करती है तो लेना है तो तभी लेना जब बैटिंग करे। और कौर ने भी रिसेंट वनडे सीरीज़ में अफ्रीका अगेंस्ट सेंचुरी लगाई, टेस्ट में हाफ सेंचुरी लगाई, टी ट्वेंटी में भी अच्छी बैटिंग करी, पहले में not out रही, तो पहले ही बैटिंग करेगी इंडिया तब लेना है। बाकी सेम रॉड्रिक्स ने भी अच्छी फॉर्म को कंटिन्यू करा और हाफ सेंचुरी लगाई थी अफ्रीका अगेंस्ट टी ट्वेंटी में, हाफ सेंचुरी टेस्ट में लगाई थी और वनडे थोड़ा एवरेज गया था। इंडिया पहले बैटिंग करे तभी कंसीडर करना है, अदरवाइज नहीं। बाकी Richa Ghosh right hand batter है, off spin bowler, wicket keeper है। और ऋचा घोष की थोड़ी फॉर्म ऊपर नीचे चल रही है, बट टेस्ट मैच में हाफ सेंचुरी की 86 मारे, टी ट्वेंटी में बैटिंग आ नहीं पाई और टी ट्वेंटी में थोड़ी दिक्कत भी थी, इंजरी का इशू चल रहा था, क्या पता इस मैच में टीम रेस्ट दे दे, क्योंकि टीम चाहिए कि बड़ी टीम के अगेंस्ट खेले और हो सकता है कि यहाँ पे उमा चेत्री की वापसी हो वापसी हो, क्योंकि अभी रिसेंट जो अफ्रीका के साथ जो सीरीज रही थी उसमें थोड़ी इंजर्ड रही थी ऋचा घोष।
ऋचा घोष को भी हम ट्राई करेंगे कि इंडिया अगर पहले बैटिंग करे लेने की, बाकी ऋचा घोष को इंडिया अगर पहले बॉलिंग करते तब भी ले सकते हैं, क्योंकि अपोनेंट टीम की विकेट कीपर भी ज़्यादा रन मारेगी नहीं। तो अगर ऋचा घोष दो तीन कैच भी ले लेती है तो बीस छब्बीस पॉइंट तो हमें वैसे दे जाएगी बिना बैटिंग करे। तो ये माइंडसेट से हम ऋचा घोष को ले सकते हैं, चाहे इंडिया पहले बैटिंग करे चाहे बाद में करे। बाकी Deepti Sharma left hand batsman है, ऑफ स्पिन बॉलर और सबसे इंडिया की बेस्ट ऑलराउंडर है। लास्ट मैच हमने कैप्टन भी किया था और अच्छा रिजल्ट भी दिया। टोटल अभी तक अभी तक अच्छी फॉर्म में रही है। और दीप्ति शर्मा के बारे में एक ही चीज़ बोलूँगा कि इंडिया की बेस्ट ऑलराउंडर, अभी रिसेंट वुमेन आईपीएल भी बड़ा अच्छा गया था, उसमें I think सबसे ज़्यादा रन भी बनाए थे, विकेट टेकर की लिस्ट में भी थी। और दूसरी सबसे खास बात है यहाँ पे दीप्ति शर्मा की कि डेथ ओवर से बॉलिंग करती हैं, तो एक स्मार्ट बॉलर है, अपनी टीम में कैप्टन की बेस्ट ऑप्शन है, चाहे इंडिया पहले बैटिंग करे चाहे बाद में बैटिंग करे। बाकी यहाँ पे पूजा वस्त्रकार, उतनी कंसिस्टेंसी मैंने पूजा वस्त्रकार के पूरे करियर में देखी नहीं। अब रिसेंटली देखोगे तो हर मैच में कंटिन्यूस विकेट ले रही हैं। अफ्रीका अगेंस्ट पहले टी ट्वेंटी में दो, सेकंड टी ट्वेंटी में दो, फिर चार विकेट लिए और दो विकेट लिए यहाँ पे फिर पहले मैच में। तो टोटल चार मैच में आठ विकेट लिए, वनडे सीरीज भी अच्छी गई और ऐसी प्लेयर है जो बैटिंग भी कर लेती है पावर हिटिंग करके, तो आप वाइस कैप्टन भी कर सकते हो अगर इंडिया पहले बॉलिंग करती है वही सोच के। बाकी है Shafali Verma, right hand batter off, Shafali नहीं sorry Shreyanka Patil right hand batsman off spin bowler, death overs में स्पेशलिस्ट है और अभी तक देखोगे तो अच्छी बॉलिंग करी है, थोड़ा ऑफ ऊपर नीचे रही है। अभी रिसेंट वुमेन आईपीएल में हाईएस्ट विकेट टेकर लेने वाली बॉलर थी, पर्पल कैप होल्डर, तो कंसिडर करना है। और विकेट टेकर बॉलर वैसे भी है, ग्रैंड लीग या मिनी ग्रैंड लीग में वाइस कैप्टन करेंगे। बाकी यहाँ पे है Radha Yadav, left arm orthodox, और अगर देखा जाए तो इंडिया की सबसे अच्छी लेफ्ट आर्म स्पिन बॉलर है और अच्छी फील्डर भी है उतनी और बैटिंग भी कर लेती हैं। टोटल पहले मैच में अनफॉर्चुनेटली बॉलिंग अच्छी करी पर विकेट नहीं मिली। टोटल तीन मैच में यहाँ पे छः विकेट्स निकाले हैं लास्ट के राधा यादव ने। और राधा यादव के बारे में एक ही चीज़ और बोलूँगा कि अपनी टीम में अपनी वाइस कैप्टन भी कर सकते हो और इंडिया अगर पहले बॉलिंग करे। रेणुका की खास बात यही है कि नई बॉल की अच्छी बॉलर है और डेथ ओवर्स में टीम पंद्रह ओवर के बाद तो शायद बॉलिंग दे भी ना, क्योंकि डेथ ओवर्स में पूजा वस्त्रकर, दीप्ति या श्रेयंका बॉलिंग कर लेंगी, बट डेथ ओवर्स में स्ट्रेंथ नहीं है। और रेणुका भी उतनी अच्छी फॉर्म में गुजरी नहीं है लास्ट में, बट जो सामने टीम है वो थोड़ी वीक है तो ड्रॉप करना बनता नहीं है, तो पावर प्ले में दो तीन विकेट भी ले सकती है। रिस्क लेने वाले mini grand league, grand league vice captain Renuka को कर सकते हो। बाकी आईपीएल से लेके उतनी अच्छी फॉर्म में रही नहीं है रेणुका काफ़ी लंबे टाइम से। डेथ ओवर्स में आपको पंद्रह से बीस ओवर के बीच में वस्त्रकार, दीप्ति और श्रेयंका पाटिल बॉलिंग करते हुए नजर आ सकती है। बेंच में यहाँ पे है उमा चेत्री, अगर ऋचा को रेस्ट देंगे तो फिर चेत्री आ सकती है, चेत्रा विकेट कीपिंग करेगी, बैटिंग से मुझे इतनी एक्सपेक्टेशंस नहीं है। बाकी यहाँ पे अरुंधति रेड्डी जो है फास्ट बॉलर इंडिया की, और साउथ अफ्रीका सीरीज़ में रेणुका को ड्रॉप करके खिलाया था और उसके पीछे रीज़न भी था कि रेणुका उतनी अच्छी बॉलिंग नहीं कर रही थी। और अरुंधति रेड्डी की खास बात यह है कि नई बॉल से उतनी स्पेशलिटी भले ना हो पर ओल्ड बॉल से अच्छी बॉलिंग करती है। और दूसरी सबसे खास बात है कि डेथ ओवर स्पेशलिस्ट है, तो जिसके पास वेरिएशंस हैं, तो ये प्लेयर अच्छी है और बैटिंग भी कर लेती है। बाकी सज्जना मुंबई के लिए आईपीएल में खेली थी, अपना काफ़ी नाम कमाया।
पावर हिटर है, जरूरत पड़ने पर ऑफ स्पिन बॉलिंग भी कर लेती है, बट उतनी अपॉर्चुनिटी मिली नहीं है क्योंकि टॉप ऑर्डर के प्लेयर अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। बाकी मेघना सिंह भी सेम रेणुका वाली कैटेगरी में डालूंगा, बहुत अच्छी स्विंग करवाती है नई बॉल से और डेथ ओवर्स में भी अच्छी बॉल पे कंट्रोल है, तो मेघना को आईपीएल भी अच्छा गया था इस बार। श्वेता शरावत ने आईपीएल के स्टार्टिंग के तीन चार मैच में बहुत क्लासिक बैटिंग की थी। एक होता है ना कि बैटिंग से पहले जाता है कि बैटर की कि हाँ लंबे प्लेयर रेस का घोड़ा है नहीं, तो इस टाइप के प्लेयर से शॉट्स सारे हैं, बहुत अच्छे टेक्निकल शॉट्स मारती हैं, पर चांस नहीं बन पाएगा। शोभना आशा ने अपने डेब्यू मैच में ही चार विकेट लेते अफ्रीका अगेंस्ट वनडे में। दूसरे मैच में कोई विकेट नहीं मिला था वनडे में, टेस्ट टी ट्वेंटी में भी पहले मैच में कोई विकेट नहीं मिला, फिर टीम ने खिलाया नहीं। बट यही प्लेयर है जिन्होंने आईपीएल में एक मैच में पाँच विकेट भी लिए थे और इनको देख के मुझे कहीं ना कहीं लगता है वनिंदु हसरंगा की तरह लेग स्पिन बॉलिंग करती है और अपनी टीम में आ, वैसे मुझे लगता है टीम चेंज तो करेगी नहीं कोई, तो भारी बैठने को मिलेगा। कन्वर ने पूरा आईपीएल बहुत अच्छी परफॉर्मेंस की थी, चाहे बैटिंग हो चाहे बॉलिंग हो। गुजरात के लिए खेलती थी और गुजरात के लिए पूरी टीम भले ही फ्लॉप हो रही हो one side, but side by side Kanwar ने अब चाहे बैटिंग हो चाहे बॉलिंग दोनों से बराबर कॉन्ट्रीब्यूशन रखा था। बाकी Saika Ishaque left arm orthodox punt pick है, सेम लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, तो चांस वैसे बन नहीं पाएगा क्योंकि ऑलरेडी राधा यादव खेल रही हैं। अब देखो इंपॉर्टेंस की बात करें, चाहे इंडिया पहले बैटिंग करे चाहे बाद में, तो इन दोनों को इंपॉर्टेंस देनी ही देनी है। बाकी इंडिया अगर पहले बैटिंग करेगी तो इंडिया के बाकी बैटर्स की भी इंपॉर्टेंस बढ़ जाएगी। ऋचा घोष चाहे इंडिया पहले बैटिंग करे चाहे बाद में, मैं रिकमेंड करूंगा कि विकेट कीपिंग करना है। दीप्ति हमारी कैप्टन रहने वाली है। पूजा वस्त्राकर इंडिया पहले बॉलिंग करे तो वाइस कैप्टन, श्रीलंका वाइस कैप्टन की ऑप्शन है। तो इंडिया के बॉलर्स को आपको मिस नहीं करना, चाहे इंडिया पहले बैटिंग करे चाहे बाद में। बाकी यहाँ पे यूएई की टीम के बारे में बताऊं तो लास्ट मैच ये नेपाल से हार गए। नेपाल अपने लाइफ में मतलब Asia Cup का पहली बार मैच जीती थी, 115 पे 8 मारे और यहाँ पे नेपाल ने चेस कर लिया था। पॉसिबल Playing 11 जो है E Rohit Ojha right hand batsman batter है, ऑफ स्पिन बॉलर, टीम की कैप्टन है, इनकी टीम की सबसे बेस्ट प्लेयर है। अस्सी टी ट्वेंटी मैच खेले, दो हज़ार से ऊपर उन्होंने इकतीस के एवरेज और छप्पन विकेट निकाले अपने करियर में। पहले मैच में यहाँ पे दस रन बनाए, दो ओवर डाला, कोई विकेट नहीं मिला, बट मिस मत करना, सबसे बढ़िया एवरेज है, एवरेज से पता चल जाता है कि बैटर कितना बढ़िया है। तो इकतीस की एवरेज है यहाँ पे ओझा रोहित की, और प्लस बॉलिंग भी आपको करके देगी, तो मिस मत करना, चाहे इंडिया पहले बैटिंग करे चाहे बाद में। टी सतीश इनकी विकेट कीपर है, अट्ठाईस की एवरेज है, मतलब अट्ठाईस की एवरेज कोई बुरी एवरेज नहीं है। सिक्सटी सेवन मैच में तेरह सौ से ऊपर रन है, कंसीडर कर सकते हो। और ऋचा घोष अगर इंडिया पहले बैटिंग करेगी तो भी बैटिंग आएगी, इंडिया अगर सेकंड बैटिंग करेगी तो ऋचा घोष की बैटिंग नहीं आने वाली है। तो इस सिनेरियो में चाहो तो आप टी सतीश को भी ले सकते हो, इंडिया अगर पहले बॉलिंग करती है तो। बाकी रिनीता रजीत पैंतीस मैच एक सौ तिरालीस रन, आठ की एवरेज, एक विकेट उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। धरनी धारी का फास्ट बॉलर है, चौवन मैच में सिर्फ एक सौ चौहत्तर रन है और चालीस विकेट है। बॉलर मेन है, बैटिंग से एक्सपेक्टेशन मत रखना, इनको तभी लेना अगर इंडिया पहले बैटिंग करे। बाकी ये फास्ट बॉलर है। बाकी है के कुमारी इगोदेज, अगर देखा जाए ओझा रोहित का इनकी टीम की बेस्ट ऑलराउंडर जो है वो यहाँ पे है के कुमारी इगोदेज, राइट हैंड बैटर है, ऑफ स्पिन बॉलर है, अस्सी मैच में अट्ठारह सौ रन है, चौंतीस की एवरेज है। अपनी टीम में सबसे बढ़िया जो बैटिंग में एवरेज है ईगो देज की है, तो सबसे बढ़िया बैटर बोल सकते हो। और पैंतीस विकेट है अस्सी मैच में, तो पार्ट टाइमर है, पर लास्ट मैच में चार विकेट टोटल लिए थे, जिसमें तीन विकेट ईगो देज ने लिए थे और बैटिंग से भी बाईस रन मारे। तो ये दो प्लेयर तो आपको पता चलेगा कि इनको मिस नहीं करना।
तो क्योंकि दोनों बैटिंग से भी अच्छे हैं और बॉलिंग भी करेंगी। बाकी यहाँ पे है K Sharma right hand batsman off spin bowler, छत्तीस रन बना यहाँ पे, एक ओवर डाला, कोई विकेट नहीं। छियासठ मैच में छत्तीस रन भले ही मार दिया पर उतना कोई खास नहीं, सिर्फ बारह की एवरेज है। और बॉलिंग में अड़तालीस विकेट निकाले हैं छियासठ मैच है, तो बॉलर ज़्यादा बेटर है, mini grand league grand league type player. H Harish Chandani के बारे में अगर बात किया तो लेफ्ट हैंडर बैट्समैन और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, सत्रह मैच में एक सौ चौदह रन, दस की एवरेज और सत्रह विकेट है। ना बैटिंग से एवरेज अच्छी है और विकेट भी पर मैच एक विकेट है, तो ग्रैंड लीग टाइप प्लेयर है। V Mahesh leg spin bowler, इनकी टीम की सबसे हाईएस्ट विकेट टेकर बॉलर है, सिक्सटी नाइन मैच में एटी टू विकेट्स लिए हैं। तो लोग ले नहीं रहे, बहुत कम सिलेक्शन रेट है, दस परसेंट भी आई थिंक सिलेक्शन रेट नहीं होगा। पहले मैच में भले ही तीन ओवर डाल के विकेट ना मिली हो, पर इनकी टीम की हाईएस्ट विकेट टेकर जो है वो वी महेश है, लेग स्पिन बॉलर। और थोड़ा इंडिया का जो बैटर का रिकॉर्ड है वो लेग स्पिन के अगेंस्ट थोड़ा अच्छा नहीं है, तो इंडिया के बैटर भी लेग स्पिन में फंसते हैं। तो कल वाले मैच की जो गेम चेंजर रहने वाली है वो वी महेश रहेंगी। रितिका रजीत के बारे में अगर देखा जाए तो सी बैटर है, तो काफ़ी नीचे बैटिंग ऑर्डर भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। एल केनी ने लास्ट मैच में एक ओवर डाला, कोई विकेट नहीं मिला। तो अगर देखा जाए तो अगर यहाँ पे ग्यारह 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 विकेट लिए यहाँ पे कैनी ने अपने चौंतीस, सॉरी यहाँ पे कैनी ने एक विकेट लिया था यहाँ पे। तो आई नंदा कुमार सैंतालीस मैच पच्चीस विकेट, उतना कुछ है नहीं wicketing ability. Fast bowler death overs में आपको रोहित धन्य धारिका और नंदा कुमार बॉलिंग करते हुए नजर आ सकती हैं। बेंच में यहाँ पे E Thomas right hand batter wicket keeper, M Thakur सात मैच एक रन एक विकेट, एस कोटे बयालीस मैच में इकतीस विकेट और Rashita Ranjit fast bowler. Important बोलोगे तो हमारे लिए जो रहेंगी, चाहे कोई भी टीम बैटिंग बॉलिंग पहले करे, इन दोनों को तो मिस मत करना। बाकी अगर इंडिया पहले बैटिंग करती है तो यार फिर तो मैं बोलूँगा कि किसी और को लेने की जरूरत नहीं, फिर तो इंडिया की इजाज़त लेना। अगर इंडिया पहले आ, मतलब बैटिंग करते हो, अगर आपको लेना भी है फिर भी इनकी टीम से, तो मैं बोलूँगा कि आप वी महेश पे कंसीडर कर सकते हो और थोड़ी बहुत के शर्मा पे। बाकी इंडिया अगर पहले बॉलिंग करे तो फिर इन दोनों पे ही फोकस रखना। फिलहाल आपको कि स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की मैं आपको यहाँ पे सात टीम दूंगा, आप सेम टीम को किसी भी ऐप पे लगा सकते हो, कोई क्रेडिट का इशू नहीं आएगा और आप सेम टीम के साथ किसी भी ऐप पे जा सकते हो। मेरी इन्वेस्टमेंट सेम Vision11 App पे रहती है, चार साल से ऊपर हो गया। और सबसे खास बात है ये ऐप तो जीएसटी फ्री पहले से ही थी, जो आप डिपॉजिट में twenty eight percent G S T है, बिल्कुल फ्री है, एक भी रुपये देने की जरूरत नहीं है आपको। बाकी अब टी डी एस पे भी इन्होंने फ्री कर दिया एक जुलाई से, थर्टी परसेंट आप जो डिपॉजिट वो जो विड्रॉ करते हो थर्टी परसेंट देते हो टी डी एस, वो देने की ज़रूरत नहीं है, वो कटेगा वापस आपके डिपॉजिट वॉलेट में ऐड हो जाएगा, तो इससे आप खेल सकते हो। तो बिल्कुल कंपनी आपके लिए fifty eight percent, twenty eight percent G S T और थर्टी परसेंट आपका टी डी एस सेव करे तो फिफ्टी एट परसेंट ये हो गया। और तीसरा और पाँच परसेंट और बचाऊँ आपका तो सिक्सटी थ्री परसेंट आपका हो जाएगा। पाँच परसेंट कैसे बचेगा? आप जो विड्रॉ करते हुए जो आपके विनिंग में अमाउंट पड़ा हुआ, अगर आप उसको वापस डिपॉजिट में ऐड कर दोगे तो आपको फाइव परसेंट एक्स्ट्रा कैशबैक मिल जाएगा। तो सिक्सटी थ्री परसेंट आपका सेविंग करवा रहे हो। और ये कोई नई ऐप नहीं है, मार्केट में अगर आप देखोगे टॉप और अगर देखा जाए तो पुरानी ऐप में है, चार साल से ऊपर हो गया, बहुत ट्रस्टेड ऐप है। मेरा इतना अमाउंट पड़ा हुआ आप समझ सकते हो कि मैंने भी ट्रस्ट करके रखा हुआ है। और मैं आपको रिकमेंड ये चीज़ जरूर बोलूँगा कि अगर आप हमारी इस ऐप में आ रहे हो तो मेरे रेफर कोड से ही आना, D O C T O R. Refer code doctor डालने का फ़ायदा ये रहेगा कि तो आपको आ, कोई दिक्कत नहीं आएगी फ्यूचर में। फिर भी अगर कोई आती है तो मुझे Instagram पे मैसेज कर देना, अगर हमारे रेफर कोड गया होगा तो मैं आपका सोल्यूशन करवा दूंगा। तो रेफर कोड का यूज़ जरूर कर लेना, प्लस आपको कैश बोनस ही मिल जाएगा। आपको मैं टेन प्लस वन और सेवन प्लस फोर के अकॉर्डिंग टीम दूंगा। ड्रीम ऐप के अकॉर्डिंग और टीम मेरी बनने वाली मेरी ये रहेगी। मैंने घोष को लिया है, चाहे इंडिया पहले बैटिंग करे चाहे बाद में। आप चाहो तो घोष की जगह सतीश को भी ले सकते हो, ओपन करेंगे, अच्छी बैटर है, अट्ठाईस की एवरेज है, ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा। बाकी मैंने मंधना को लिया, वर्मा को लिया है और हेमलता को लिया है कि एक विकेट जल्दी गिर भी जाएगा तो मतलब हेमलता फर्स्ट डाउन बैटिंग करेंगी। कौर को तभी लेना इंडिया अगर पहले बैटिंग करे, सेम रॉड्रिग्स को मिनी ग्रैंड लीग में, और चाहे इंडिया पहले बैटिंग करे तभी ले सकते हो। इसके अलावा कैनी ग्रैंड लीग प्लेयर है, दीप्ति शर्मा इंपॉर्टेंट कैप्टन हमारी रहेंगी, इन दोनों को मिस मत करना। वस्त्राकार हमारी वाइस कैप्टनसी की ऑप्शन, के शर्मा को आप grand league mini grand league में ले लेना। इसके अलावा मैंने लिया यहाँ पे रेणुका को, राधा को और यहाँ पे मैंने लिया श्रेयंका को। वी महेश के साथ आप जा सकते हो, इनकी हाईएस्ट विकेट टेकर है यूएई के लिए टी ट्वेंटी में। धरनी धारी का ग्रैंड लीग प्ले प्लेयर है और वी महेश पर नजरें बनाए रखना, अगर इंडिया पहले बैटिंग करी है तो अच्छी बॉलर है इनकी। नंदा कुमार भी इतनी सेफ नहीं है, ठीक है। कैप्टन जो हमारी रहेंगी वो दीप्ति है, वाइस कैप्टन इंडिया अगर पहले बॉलिंग कर रही है तो इन में से रहेंगी, बॉलर्स में से करना। इंडिया अगर पहले बैटिंग करेगी तो आप वाइस कैप्टन मंदना, वर्मा इनमें से भी कर सकते हो, पर कैप्टन हमारी फिक्स है। अब ग्रैंड लीग की टीम आपको बाद में तो Vision11 पे एट्टी परसेंट आपको मैंने इन्वेस्टमेंट बताया था स्टार्टिंग में, आप समझ पा रहे होंगे। तो, आपको टेन प्लस वन में करना है, सेम ड्रीम ऐप वाली टीम है। अब सेवन प्लस फोर में आओगे ट्वेंटी परसेंट इन्वेस्टमेंट यहाँ रहेगी आपकी, ये ध्यान रख के चलना। ग्रैंड लीग की टीम वन जो बनेगी मैंने सोच के बनाया कि इंडिया अगर पहले बैट बॉलिंग करती है, और मैंने राधा को जस्ट मैंने कुछ नहीं करा, पूरी सेम टीम है, और यहाँ पे राधा यादव को वाइस कैप्टनसी दे दिया है। ये मैंने सोचा इंडिया अगर पहले बैटिंग करते हैं, आपको पता है फिर इंडिया के ओपनर ही बड़ा स्कोर कर सकते हैं। कौर को भी लिया, हेमलता को भी लिया, आप रॉड्रिक्स के साथ भी जा सकते हो। बाकी यहाँ पे मैंने लिया है इंडिया अगर पहले बॉलिंग करती है, मैंने वाइस कैप्टन चेंज कर दिया, बस मैंने कुछ नहीं करे, ज़्यादा चेंजेस करे नहीं, वाइस कैप्टन वगैरह चेंज किए हैं। और ये एक और टीम बनाई जिसमें मैंने और रिस्क लिया, ये थोड़ा रिस्की टीम बनाई है मैंने, वी महेश इन जैसे प्लेयरों को लिया है जो थोड़े रिस्की है। इंडिया अगर पहले बैटिंग करती है, मान के चलो इंडिया के टॉप ऑर्डर विकेट दो तीन विकेट जल्दी गिर जाते हैं, क्योंकि क्रिकेट है कुछ भी हो सकता है, तो ये तब सोच के तब ऐसी टीम काम आएगी आपके। ये मैंने उल्टा कर दिया, इंडिया पहले बैटिंग करती है, बस मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन रिवर्स कर दिया। बाकी आप ऐसी और मल्टीपल टीम क्रिएट कर सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टन चेंज करके। फाइनल जो टीम रहेगी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे आपको अपडेट कर ही दूंगा। Telegram channel ध्यान से ज्वाइन कर लेना, लिंक वीडियो के नीचे कमेंट में मिल जाए, और Giveaway में पार्टिसिपेट जरूर कर लेना। मिलते हैं फाइनल टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।